किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। किसान साथियों, आप सबको मालूम है कि आजकल मैं किसानों से मिलने निकला हुआ हूं, तो मेरा ये <clears throat> पड़ाव है, लगभग अंतिम पड़ाव है अहमदाबाद में। ये एक गांव है अहमदाबाद से 70 किलोमीटर दूर, और आप लोगों ने एक वीडियो देखी होगी रमेश भाई पटेल की, और आप लोगों ने उनका देखा होगा, एक बाग देखा होगा कि जो ताईवान पिंक का बाग था। अब मैं उसके बारे में थोड़ा सा बताऊंगा आपको। ये जो इनका बाग है ये पौने दो एकड़ का बाग है, जिसमें लगभग 1200 पौधे इन्होंने लगाए हुए हैं, और ये 1200 पौधे 10 बाई 6 की दूरी पर हैं। ये जो दूरी है ये लाइन से लाइन की 10 है, और ये जो पौधे से पौधे की दूरी है ये दूरी जो है 6 फीट है। तो मैंने कैलकुलेट किया लगभग उतने पौधे हैं। आपको ये आश्चर्य होगा, इस पौने दो एकड़ में ये पौधे एक वर्ष सात महीने के हैं। इनमें से जो रमेश भाई हैं उन्होंने चूकती कर कर, जैसे इनके पास वो ठेकेदार आते हैं, और दो लाख रुपए की फसल ये बेच चुके हैं। ये ताईवान पिंक के अमरूद हैं। किसान साथियों, एक बात यहाँ पर मैं बताना फिर उचित समझूंगा कि अभी मुझे वो किसान नहीं मिला है कि जो पाँच लाख या दस लाख रुपए प्रति एकड़ कमाता हो अमरूद से या नींबू से। मैं तलाश में हूँ और मेरी तलाश जारी है। हाँ, मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था कि अस्सी हज़ार से लेकर लगभग डेढ़ लाख तक आप प्रति एकड़ प्रति वर्ष आमदनी कर सकते हैं, अगर आपका रख रखाव अच्छा है और थोड़ा वातावरण ने और भगवान ने भी आपका साथ दिया था। आइए हम मिलते हैं रमेश भाई पटेल से।
रमेश भाई और
जो किसान देख रहे हैं उन्हें आप अपना थोड़ा परिचय दीजिए, आप कहाँ के रहने वाले हैं और इसका ज़िला बताएं, ताकि आसपास के किसान भी आपसे आ सकें और देख सकें, जो मेरा मुख्य उद्देश्य है इस चैनल का।
सर, मैं अरवली ज़िला का रहने वाला हूँ। देसाईपुरा हमारा गांव है। हमारे देसाईपुरा डिस्ट्रिक्ट पे हमारे ये बागवानी लगवाई है हमने।
अच्छा, अपना फ़ोन नंबर भी बता दें।
तिरसठ तिरपन साठ सोलह पिस्तालीस।
ताइवान पिंक बता था, अमरूद लगाया है आपने, आपने अमरूद ही क्यों चुना है इसके बारे में, ये थोड़ा बताइए किसानों को।
सर, हमारे पास बारिश ज़्यादा होती है, हमने अनार भी लगाए थे, पर अनार में बहुत दिक्कत आती थी, इसलिए हमने इसकी चुनौती की।
अच्छा, हाँ,
हमने दो साथी मित्र भी ऐसे मिले कि हमने भलामण की उन्होंने कि आप अमरूद में बारिश में बहुत ज़्यादा बढ़िया मज़ा आएगा उसमें, इसलिए हमने अमरूद की चुनौती की उसमें।
हाँ, उधर। अच्छा अच्छा अच्छा। फिर ये ताईवान पिंक ही क्यों चुना आपने?
सर ताइवान पिंक हमारे मित्र ने बोला कि ये कम रेट पर बाज़ार में सारा बिकता है और वर्ष में दो बार उसकी फसल आती है, इसलिए हमने ताइवान पिंक की चुनौती की इस पौधों को।
अच्छा अच्छा, इस पौधों तो कब लगाया था आपने ये?
सर ये पौधे सत्रह महीने के हो चुके हैं।
अच्छा, और इसकी डिस्टेंस कितनी है आपकी?
डिस्टेंस छोड़ पे छोड़ छः फीट की है, उस पट्टी पे दस फीट की अंतर है।
अच्छा अच्छा, रमेश भाई ये बताइए, जब आपने इन पौधों को लगाया तो क्या इसमें खाद आदि वगैरह कैसा प्रबंधन किया था?
खाद में सर हमने कुछ भी नहीं दिया था उस पर।
अच्छा।
थोड़ा चौमासे के बाद बढ़िया होने लगे, उसके बाद हमने इसकी ट्रीटमेंट थोड़ी थोड़ी शुरू की।
अच्छा। अच्छा,
जो पहले से हम ट्रीटमेंट करते तो ये आज इससे ज़्यादा भी पौधे बढ़िया होते।
क्या ट्रीटमेंट शुरू की थी आपने?
ट्रीटमेंट हमने डीएपी, एसपी खातर, पोटास ऐसी ट्रीटमेंट की, उसमें दो बार खाद स्पेशल डोज में
जो बेसल डोज में दिया था, हर महीने देते थे या दो तीन महीने में एक बार देते?
दो तीन दो तीन महीने में।
कितना कितना शुरू किया था आपने उसमें?
हम तो ज़्यादा पचास ग्राम से भी कम
मतलब डीएपी और और पोटास, बस दो चीज़ें तो वो डालते थे इसमें इसमें देते थे।
पोटास पोटास दो चीज़ें दो डालते थे।
और आपके पास ये ड्रिप का साधन है पानी देने, साधन है पानी देने के लिए।
साध साधन है।
किसान साथियों, अभी तक इन्होंने दो लाख की फसल ले चुके हैं। अभी देखिए इनके जो ये फल आए हुए हैं, ये देखिए ये जो फल हैं ये इनके मृग बहार के फल हैं, ये ये हस्त बहार के फल हैं, ये हस्त बहार के हैं। तो मैंने इनको बताया कि ये ज़्यादा बड़े नहीं होंगे। हाँ ठीक है, देखिए कितना फल आया हुआ है। भाई आपने इन पौधों में कब NEMATODE की वो करी और क्या क्या इलाज किया, अब आप ये बताइए इनको किसानों।
सर हमने तो पौधे बारह महीने के में फूल लगने शुरू हुए थे, तो इस बार हम इसका पीलापन देखा, उस पर रोग के काफ़ी दिक्कत थी, इसलिए मैं यूट्यूब पर गई।
अच्छा। अच्छा। अच्छा,
यूट्यूब पर देखकर पता चला कि उसमें NEMATODE की प्रॉब्लम है, इसलिए हमने एड दिखी
हाँ, अच्छा। नहीं, अब आपको ये तो पता चल गया कि मेरे पौधों में NEMATODE आया है।
NEMATODE.
अब ये कहाँ से पता चला कि NISTOD इसके लिए कोई दवाई है?
वो सर हमने एक हमारे ही फर्टिलाइज़र वाले थे संबंधी, उसने हमने पूछा तो आप NISTOD लगा कर देखो एक बार, उसका प्रयोग करो, आपको कितना रिजल्ट मिलता है।
अच्छा। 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 अच्छा।
उस पर उन्होंने बोला तो हमने उसका माना और NISTOD का अनुभव किया।
अच्छा, तो कैसे लगाया आपने, कितनी मात्रा में दी और किस प्रकार दी लोगों को?
पर पर प्लांट पर पाँच एम एल का हमने पानी में मिलाकर पाँच लीटर पाँच पाँच लीटर पानी पे लगाकर पूरा
अच्छा, कितने कि, पाँच लीटर पानी में पाँच एम एल एम एल दवाई डाली और उसके चारों तरफ दिया।
पाँच एम एल डाली, चारों तरफ डाल दी।
उससे पहले नमी वगैरह बनाई कुछ उसमें किया?
पानी पूरी रात पानी भिजवा दिया उसमें टपक से।
अच्छा, पानी भिगवा दिया और फिर सुबह को दवाई।
सुबह सुबह को दवाई डाल दी उस पर।
हाँ, अच्छा, तो लगभग कितने पौधों में आपके NEMATODE आया था?
सर हमारे तो लगभग पूरा खेत पे ही थे, कुछ पौधों में ज़्यादा थे, कुछ पौधों में कम थे, पूरा खेत पे ही NEMATODE था।
अच्छा। अच्छा, तो उसके बाद आपको फिर लगा के इनमें, जैसे ये पौधा देखते हैं हम, ये इस पौधे की आप देखिए, ये पत्तियां भी हैं, देखने से ऐसा लगेगा कि जैसे इसमें पोटास की कमी है, ये देखिए, लेकिन इसकी जो है ना ग्रोथ रुक गई है। ये देखिए, ये सारी सारी की सारी ग्रोथ रुक गई है। ये देखिए, ये जो है ना इसकी ग्रोथ रुक गई है। <clears throat> लेकिन अब इसमें देखिए ये सारे कल्ले चल रहे हैं। एक बात मैं और बताना चाहूँगा कि रमेश भाई ने जो मैंने वीडियो दिखाई थी वो देखकर NISTOD नहीं खरीदी, किसी और ने बताई, किसी और ने बताई इनको, और इन्होंने NISTOD का ये लिया।
ना सर, नहीं थे।
और जब तुषार भाई ने को मैंने एक बार कहा कि तुषार भाई मतलब मेरे को ये प्रूफ चाहिए कि आप माइक्रोस्कोप से निकालकर, जड़ निकालकर माइक्रोस्कोप से इसको दिखाइए, तो जो वीडियो आपने देखी थी वो रमेश भाई पटेल के बाग की वीडियो थी, और मैं आज इनसे इस बात की तस्दीक करने आया हूँ, प्रूफ देखने आया हूँ कि क्या वाकई उस तरह से ये काम करती है। आप इस पौधे को देखिए, इसमें NEMATODE था, अब इसमें ये सारी कल्ले चल रहे हैं, ये देखिए ये सब चल रहे हैं इसमें। और इस पौधे को देखिए, ये इससे भी अच्छा है ये वाला पौधा, तो साफ लगता है कि इस पौधे में अधिक बीमारी थी। ये पेड़ देखिए, ये कितना पूरा स्वस्थ पेड़ है, और ये जो पेड़ हमारे पास में है ये कंट्रोल पेड़ है, इसमें हमने दवाई नहीं लगाई थी, इसको हमने दवाई बाद में लगाई थी। और ये दिखाने के लिए केवल ये तीन पौधे हैं, एक ये पौधा है, एक ये पौधा है, ये वाला, ये वाला पौधा है, और एक ये पौधा है। देखिए आप इनकी जड़ें निकाल कर तुषार भाई ने आपको दिखाया था कि देखिए ये NEMATODE है, और दवाई लगाने के बाद फिर दिखाया था कि देखिए इसमें जो रमेश भाई देख रहे थे केवल एक NEMATODE था, वो भी मरा हुआ मिला था उसमें, वो जिंदा नहीं। किसान साथियों, ये तो हुई बात इसकी कि इनके उसमें NEMATODE था और इससे फ़ायदा रहा है। अभी भी अगर आप मुझे दोषी मानते हैं इस दवाई का प्रचार करने के लिए या बताने के लिए, मेरा उद्देश्य केवल इतना था कि ये दवाई थोड़ी सस्ती है और बचत भी एक आमदनी है, ये मेरा सिद्धांत है।
अब आपको मैं दिखाता हूँ, रमेश भाई ने ये लौकी लगाई हुई है। पहली बार मैं अपनी आंखों से आज NEMATODE देखा है। एक और खेत में मैं गया था जहाँ पर बीन लगी हुई थी, मैंने बीन में देखा था। ये देखिए, ये गांठें बनी हुई है, किस प्रकार की गांठें, ये देखिए इसे शुरू हो गई। तो किसान साथियों, अक्सर कर एक बात कही जाती है कि NEMATODE नर्सरी से आता है। मैं वैज्ञानिक हूँ, मेरी पृष्ठभूमि है, मैं हर चीज़ पर सोचता हूँ। मैं इस बात को मानता हूँ कि नर्सरी से आता है, लेकिन नर्सरी से ही कोई कारण नहीं है कि नर्सरी से ही मिलता है। ऐसे कई प्रपत्र हैं कि NEMATODE ज़मीन में रहता है और कुछ प्रकार की मिट्टी में विशेष प्रकार से NEMATODE रहता है, जल्दी आता है। लेकिन वो एक्टिव कब होगा ये इस बात पर निर्भर करता है कि उसकी कंडीशंस क्या हैं। अधिकतर ये जो ज़मीन पानी को बहुत कम होल्ड करके रखती है, जिसमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, वहाँ पे होता है। इसलिए मैं बार-बार ये कहता हूँ कि आप बागवानी करने से पहले दो चीज़ें अवश्य ध्यान रखें। पहली चीज़, आप अपनी मिट्टी टेस्ट कराएं, जिसमें तीन जो बेसिक एलिमेंट हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, एक पीएच, कार्बन रेशो, और एक <clears throat> जो मुझे राहौरी में पता चली है उसकी ईसी, ये टेस्ट कराएं कि वो एक परसेंट से कम होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ जो इसके आठ माइक्रोन्यूट्रेंट होते हैं वो भी पता करें। ये तो हुई मिट्टी की जानकारी जिसमें आप इनको बारह से तेरह तत्वों का पता करना है। इसके अलावा आप अपने खेत की फंगस भी टेस्ट कराएं। फंगस बहुत ज़रूरी है। अगर आपने पहले से टेस्ट कर लिया तो बायो एजेंट सारे काम करेंगे और आपको वो किसी भी चीज़ को NEMATODE को नहीं समस्या है NEMATODE, और हम अगर सब मिलकर इसका हल ढूंढेंगे तो एक दिन हम अवश्य कामयाब होंगे।
किसान साथियों,
दवाई सभी अच्छी होती है, कोई भी दवाई नहीं है, लेकिन हमें ये देखना है कि कौन सी दवाई सस्ती पड़ती है और कौन सी दवाई बहुत महंगी पड़ती है। हो सकता है कुछ किसानों को फ़ायदा ना हो, तो इस बात की अब हमें रिसर्च करनी है या अनुसंधान करना है कि इस दवाई में नहीं फ़ायदा हुआ। मेरे पास ऐसे भी किसान हैं उन्हें वेलम प्राइम से फ़ायदा नहीं हुआ, मेरे पास ऐसे भी किसान हैं निमिट से फ़ायदा नहीं हुआ, मेरे पास ऐसे भी किसान हैं जिन्हें NISTOD किसान भाइयों को मैंने तैयार किया। आप अपनी जड़ के पास की मिट्टी टेस्ट कराइए और मुझे फंगस बताइए। वो किसान भाई तैयार हो गए। थोड़ा मैंने ये भी कहा कि अगर आप तुषार भाई के यहाँ पर इसकी टेस्ट कराते हैं तो वो थोड़ा डिस्काउंट भी देंगे, क्योंकि इसमें फंगस टेस्ट करने में सात दिन का समय लगता है।
मेरा ये मानना है, मेरी ये हाइपोथेसिस है कि NEMATODE के साथ अगर फंगस है तो NEMATODE तो दवाई कोई सी भी डालो वो ख़त्म होगा ही होगा, लेकिन वो फंगस आपकी जड़ें निकलने में बहुत बड़ी बाधा उत्पन्न करती है। और एक चीज़ मैं और बता दूं जो मुझे पता चली है कि जड़ें हमेशा नहीं निकलती, उनका एक निश्चित समय होता है। अगर इन दो चीज़ों का हमने प्रबंधन कर लिया तो हम अवश्य कामयाब होंगे, ऐसा मेरा मानना है। रमेश भाई, आपने बताया पाँच लीटर में पाँच एम एल दवाई डाली, अब ये बताओ एक बार में ही आपका काम चल गया?
नहीं सर, हमने उस उस पर दूसरी बार एक महीने के बाद दूसरा डोज लगवाया, उसमें थोड़ा सा प्रमाण बढ़ा दिया, दस एम एल कर दिया।
हाँ, उधर उधर। अच्छा। अच्छा। अच्छा,
बाद में रिजल्ट हमको अच्छा मिला उसमें।
मतलब दूसरी बार दस एम एल डाली, पहली बार पाँच एम एल डाली, तो पंद्रह एम एल डाली आपने, पंद्रह एम एल प्रति पौधा, जिसमें बीमार था और जो नहीं था वो भी।
दस दस एम एल डाल, पाँच एम एल, पंद्रह एम एल प्रति पौधा, वो भी।
तो अब आपके इन 1200 लगभग पौधों में कितने पौधे ऐसे हैं जो पुनर्जीवित नहीं हो सके, मतलब जो मतलब लगा के आपको अब ये वापस नहीं आएंगे?
ऐसा को, को, को एक भी पौधा नहीं है सर, ऐसा नहीं है।
ऐसा एक भी पौधा नहीं है। ये देखिए, ये मैं फिर दिखाता हूँ, ये इसमें चल गई है, ये कलियाँ भी आ रही हैं। थोड़ा विश्वास रखना पड़ेगा, हो सकता है आपके नहीं। एक मैं करता हूँ कि जिन भाइयों ने NISTOD लिया है और उनको फ़ायदा नहीं हुआ है, कृपया करके कहीं भी अपने पौधे की जड़ की लेकर, उससे मिट्टी लेकर, जड़ और मिट्टी लेकर उसकी फंगस अवश्य टेस्ट कराएं। एक बार कर कर देखिए, हो सकता है बहुत किसानों को फ़ायदा। <clears throat> किसान साथियों, ये थे हमारे रमेश भाई, और आज मुझे बहुत अच्छा लगा, आधा दिन लग गया इनके बाग तक पहुंचते पहुंचते। एक और बाग में गया था, उनका भी इतना ही बड़ा बाग था, लेकिन उनके पौधे एक साल के थे, लगभग एक साल के पौधे थे, वो इतने बड़े नहीं थे, फसल नहीं ले सके, उनमें बहुत ज़बरदस्त NEMATODE आया था। और उन्होंने बीच में बीन्स की खेती ली हुई थी, उनकी ज़मीन में पानी, वो बहुत रेतली ज़मीन थी। इनकी ज़मीन देखिए आप, ये ये देखिए इनकी ज़मीन, ये इतनी रेतली नहीं है, ये देखिए ये थोड़ी अच्छी ज़मीन है। आप देखोगे ये मुट्ठी में मेरी लड्डू बन गया, उनकी रेतली ज़मीन थी, उन्होंने भी लगाई वो दवाई, और मैं देख कर आया अपनी आंखों से कि हाँ जी हमें इससे फ़ायदा हुआ है इस बात का। किसान साथियों, अगर आपको इस पर और सत्यता की जांच करनी हो तो रमेश भाई का मैंने इनसे इजाज़त ले ली है, इनका नंबर दूंगा मैं आपको, जो स्क्रीन पर आपको दिख भी रहा है, आप इनसे बात करें, आसपास के किसान आकर इनका खेत देखें। इसी के साथ मैं धन्यवाद करता हूं रमेश जी का, रमेश भाई पटेल का, और आप सबसे विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।